हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog। अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा था और मॉर्निंग में बेटू स्कूल जा चुकी थी, उसका टिफ़िन वगैरह सब मैं पैक करके दे चुकी थी। आज मॉर्निंग में टिफ़िन में मैंने बेटू को दिए थे पोहा। पोहा बना करके दिया था। बहुत सिंपल तरह से बनाती हूँ उसके लिए, बिल्कुल मिर्च का यूज़ नहीं करती हूँ, सिर्फ सॉल्ट और हल्दी वगैरह यूज़ करके बना देती हूँ। कई बार वो पीनट्स उसको पसंद आते हैं तो वो डलवा लेती है, वरना बिल्कुल प्लेन तरह से बनाती हूँ मैं उसके लिए। और उसके बाद मेरा जो काम होता है किचन में आकर के, वो सबसे पहले टी बनाने का होता है। तो मैंने टी बना करके मनीष को दे दी थी। और आज सुबह सुबह ही ना मैंने कुछ ऑर्डर करा हुआ था अमेज़ोन से, वो पार्सल भी मुझे रिसीव हो गया था। साढ़े आठ ही बजी थी अभी, क्योंकि जस्ट मनीष अभी स्कूल छोड़ करके आए थे बेटू को, तो साढ़े आठ बजे का टाइम हो रहा था। और ये मेरे को कुरियर भी रिसीव हो गया था। मैंने हीटिंग बैग मंगवाया था, जैसे कि अभी मैंने लास्ट कुछ व्लॉग्स पहले, एक दो व्लॉग्स पहले दिखाया ही था कि मेरा हीटिंग बैग जो था वो लीक हो गया था। अचानक से मैंने उसको प्लग में लगाया हुआ था हीट करने के लिए, और मैं उसको जैसे ही यूज़ करने लगी, मैंने बेड पे रखा तो मुझे गीला गीला सा लगा और मुझे टाइमली पता चल गया कि हीटिंग बैग लीक हो रहा है, वरना मेरा पूरा बेड और बिस्तर सब ख़राब हो जाता। और अभी विंटर्स का टाइम भी चल रहा है तो हीटिंग बैग की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो मैंने साथ के साथ ही जिस दिन ख़राब हुआ था उसी दिन रात को ही मैंने ऑर्डर कर दिया था नेक्स्ट के लिए, तो फिर वो सुबह सुबह ही मेरे को डिलीवर हो गया था। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं सब्ज़ी वगैरह की प्रिपरेशन कर रही थी। सब्ज़ी में आज मैं बनाने वाली थी लौकी की सब्ज़ी, जो कि मैंने कट what कर ली थी। और साथ में मनीष बैठे हुए थे, उनके ऑफिस की मीटिंग चल रही थी वेब पे, तो वो अपना मीटिंग वगैरह अटेंड कर रहे थे और साथ साथ बैठ करके मैं सब्ज़ी काट रही थी। और सब्ज़ी वहाँ मैंने चढ़ा दी थी बनने के लिए। और उसके बाद फिर ना रात को आटा वगैरह ना ख़त्म हो गया था, तो मैंने ये पाँच किलो वाला ही मंगवा लिया था, छोटा वाला, क्योंकि हमारा इतना भी काफ़ी टाइम चल जाता है। तो रात को मैंने मंगवा करके रख दिया था और सुबह सुबह फिर ये ये वाला जो इसका आटे का ड्रम था ना, तो वो मैंने रात को वॉश करके रख दिया था ताकि मॉर्निंग तक वो अच्छे से सूख जाए, उसमें पानी वगैरह ना रहे, क्योंकि फिर अगर आटे में पानी रह जाएगा तो वो पूरा आटा जो है ना मॉइस्चर से वो चिपक जाएगा उसमें। तो मैंने रात को इसको अच्छे से क्लीन करके रख दिया था और फिर मॉर्निंग में इसको आटा डालने से पहले ना मैंने इसको एक ड्राई क्लोथ से अच्छे से क्लीन करके फिर इसमें मैंने आटा ट्रांसफ़र कर दिया था। और उसके बाद फिर मेरे को साथ साथ आटा भी मैंने लगाने के लिए रख दिया था, क्योंकि एक साइड सब्जी बनती रहेगी, मेरा आटा भी बन जाएगा। फिर थोड़ी देर के दस पंद्रह मिनट की रेस्ट से जब मनीष जाएंगे ना, इनकी थोड़ी सी मीटिंग मतलब फिनिश होएगी, पहले इनको मीटिंग अटेंड करनी होती है, फिर मीटिंग लेनी होती है, तो जब वो उनको थोड़ा सा बीच में ब्रेक मिलेगा, वो अपना नहा वहा करके पूजा वगैरह करके बिल्कुल रेडी हो जाएंगे, तो तब फिर साथ के साथ मैं चपातियाँ लगा देती हूँ। तब तक आटे को भी थोड़ा सा रेस्ट मिल जाता है, या फिर मतलब जिस हिसाब से मॉर्निंग का मतलब उनका टाइम होता है उसके अकॉर्डिंग फिर मैं अपना ब्रंच ब्रंच बना लेती हूँ। और बीच में हमारा थोड़ा सा फ्रूट वगैरह भी चल जाता है। मॉर्निंग में मैं तो डेफिनेटली फ्रूट्स ही लेती हूँ सबसे पहले उठ के। मेरा कोकोनट वाटर अगर रखा होता है तो वो हो जाता है, या फिर आ, मतलब नहीं भी होता तो मैं प्लेन पानी पी लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं अपना फ्रूट्स वगैरह थोड़े से खा लेती हूँ। मतलब मेरे को ना सुबह सुबह के टाइम ना बहुत हैवी कुछ खाने का मन करता नहीं है, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है मॉर्निंग में फ्रूट्स वगैरह से डे स्टार्ट करना। बाकी हर किसी का अपना अपना टेस्ट होता है, किसी को मॉर्निंग में फ्रूट्स बिल्कुल भी पसंद नहीं होते, बट मेरे को मॉर्निंग में फ्रूट्स खाना बहुत पसंद है, मतलब अच्छा लगता है। मैं सुबह सुबह के टाइम ना मेरे को हैवी खाना अच्छा नहीं लगता, तो मेरे को फ्रूट्स खा के अच्छा फील होता है, क्योंकि तो सुबह सुबह के टाइम में हम छाछ नहीं पी सकते और मेरे को खाने के साथ छाछ बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब चपाती हो और मतलब बहुत रेयर कोई सब्ज़ी होगी जो मैं बिना छाछ के मेरे को ठीक ठाक लगती होगी, नहीं तो मेरे को मोस्टली जितनी भी सब्जियां होती हैं ना मेरे को छाछ के बिना ना टेस्ट नहीं आता किसी में भी। तो मैं छाछ पी मेरे को छाछ पीनी होती है तो वो बहुत जल्दी सुबह सुबह पी नहीं सकते, तो मुझे ना खाने में उतना कुछ अच्छा लगता नहीं है, तो फिर मैं ब्रंच ही करती हूँ एक साथ। और फिर यहाँ पे अभी इनकी मीटिंग वगैरह चल रही थी, बस फिनिश होने वाली थी, वहाँ पे मैं अपना सबको सेट वेट करके आ गई थी। तब तक मैंने सोचा कि चलो अपनी डस्टिंग वगैरह स्टार्ट कर देती हूँ। फिर मनीष ने बोला कि नहीं मेरी बस ओवर हो गई है मीटिंग, मेरे को लगा था कि अभी टाइम लगने वाला है, तो उन्होंने बोला कि नहीं बस मैं फ्री होने ही वाला हूँ। तो फिर मैंने छोड़ दिया था, टेबल वगैरह को क्लीन कर दिया था। जैसे बेटू पढ़ती है शाम के टाइम स्टडीज़ वगैरह चलती है, नोटबुक्स वगैरह निकालती है ना, तो टेबल के नीचे ना वो उसकी नोटबुक्स रखी हुई हैं तो वो फैल जाती हैं। स्कूल वाली तो उसके स्कूल बैग में ही रखी रहती हैं, बट जो रफ़ नोटबुक्स होती हैं जिसमें मैं उसको घर पे काम कराती हूँ या प्रैक्टिस वगैरह कराती हूँ, जैसे कोई टेस्ट वगैरह होता है तो उसको रिटर्न प्रैक्टिस कराती हूँ, मैथ्स के जो सम्स वगैरह होते हैं उसकी प्रैक्टिस होती है, तो वो वाली जो रफ़ नोटबुक्स हैं वो मैंने वहाँ टेबल के नीचे ही रखी हुई हैं। तो फिर वो यूज़ होती हैं तो वो इधर उधर ना थोड़ी सी हो ही जाती हैं। तो मैंने कहा चलो हाँ हाथ के हाथ इसको सेट कर देती हूँ, नहीं तो फिर कुछ टाइम के बाद अगर मैं करूँ ना फिर बहुत ज़्यादा ना काम ऐसे फैला फैला सा रहता है। तो मेरे को बेटर लगता है कि साथ के साथ जो भी छोटी छोटी चीज़ें फैलती हैं ना उसको हाथ के हाथ में अरेंज करके रख दूँ। तो इसलिए फिर मैंने टेबल के नीचे से भी सारा क्लीन व्लीन कर दिया था और उसकी नोटबुक्स वगैरह भी सारी मैंने सेट कर दी थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने मतलब ब्रंच वगैरह बना दिया था, चपातियाँ वगैरह मैंने लगा करके रख दी थी। और जो कैसरोल होता है उसके अंदर थोड़ी देर गर्म ही रहती हैं, बिल्कुल एकदम फ्रेश ही रहती हैं और ज़्यादा टाइम लगना नहीं था। मनीष एक बार उठ जाएंगे ना तो उनको बस पंद्रह से बीस मिनट मुश्किल से लगने हैं, नहा धो करके पूजा वगैरह करके वो रेडी हो जाएंगे मतलब ब्रंच करने के लिए। तो मैंने कहा पहले बना करके रख देती हूँ, उसके बाद फिर मैं अपने कामों में लगूँगी। और इसलिए फिर यहाँ पे मैंने ना चपातियाँ वगैरह सारी सेक करके रख दी थी, क्योंकि फिर एक बार मेरी किचन सिमट जाएगी ना तो फिर मैं अपना क्लीनिंग वगैरह के काम में अच्छे से लगूँगी। फिर किचन मैसी रह जाएगी और मैं क्लीनिंग का काम स्टार्ट करूँगी तो फिर मतलब मेरे को ना ज़्यादा बेटर लगता है कि पहले एक बार किचन को क्लीन कर दो, क्योंकि किचन क्लीन होती है तो कई बार कुछ नीचे गिर जाता है और बर्तन वगैरह वॉश होते हैं तो छींटे वींटे गिरते हैं ना फ्लोर पे। जो किचन के टैप है ना वैसे भी वो पानी ना बहुत फैल करके आता है, उसका ना कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा मुझे, मतलब उसकी कुछ नोज़ल वगैरह लेकर के आनी पड़ेगी, क्योंकि अभी विंटर्स का भी टाइम आ रहा है। अब मैं बर्तन वगैरह क्लीन करती हूँ ना तो उसका पानी ना बहुत फैल के आता है और सारे कपड़े ना मेरे गीले गीले से हो जाते हैं, फिर ठंड लगती है, मतलब वैसे भी ठंड है तो ठंड लगेगी, तो उसके लिए ना मेरे को कुछ नोज़ल वगैरह लेकर के आना पड़ेगा।
तो इसलिए फिर मेरे को लगता है कि पहले मैं अपनी किचन वगैरह समेट लेती हूँ। मोस्टली ना चाहे विंटर्स हो या ना हो, मेरे को बेटर लगता है कि पहले मैं अपना कुकिंग वगैरह का काम फिनिश कर लूँ, उसके बाद फिर मैं अपना क्लीनिंग वगैरह का काम, क्योंकि एक बार खाना पीना बन जाता है ना, फिर मेरा ना एकदम मैं फ्री सी हो जाती हूँ कि फटाफट फिर तो मैं क्लीनिंग वगैरह निपटा लेती हूँ। अब तो मेरे को काफ़ी मतलब बोल सकते हो कि काफ़ी सही है, हो गया है कि मनीष का भी वर्क फ्रॉम होम चलता रहता है, तो वो दिव्यांशी को बीच में फ्री होते हैं तो लेकर के आ जाते हैं। अदरवाइज़ पहले मनीष को भी दिव्यांशी को जैसे ही स्कूल छोड़ते थे ना, साथ ही में उठ जाते थे सुबह जल्दी, तो साथ ही इसको छोड़ते ही साथ साथ खुद निकल लेते थे। तो मेरे को काफ़ी सुबह सुबह उठ करके दोनों के लिए टिफ़िन वगैरह रेडी करना होता था। दिव्यांशी का तो वैसे भी टिफ़िन इतना टाइम लगता नहीं है मेरे को रेडी करने में, क्योंकि बहुत हल्की फुल्की चीज़ें देनी होती है, जल्दी आ जाती है, साढ़े बारह बजे तक आ ही जाती थी। बट मनीष के लिए मेरे को प्रॉपर फिर टिफ़िन बनाना होता था, सब्जी बनानी होती थी, रोटी, सैलेड, फ्रूट वगैरह सब कट करके मैं देती थी, तो उसमें काफ़ी मेरे को टाइम लग जाता था और मेरे को सुबह बहुत जल्दी उठना पड़ता था। बट अब मैं काफ़ी रिलैक्स हूँ, जब तक उनका अभी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है तो उसको ले आते हैं या फिर मतलब ले ही आते हैं उसको मोस्टली जा कर के। बहुत रेयर चांस होता है कि वो किसी मीटिंग, अर्जेंट मीटिंग में बैठे हों और ना लेके आ पाएँ। और उसके बाद फिर मैंने वहाँ पे अपनी किचन वगैरह क्लीन कर दी थी और उसके बाद फिर मैं आई थी बेडरूम वगैरह क्लीन करने में। रात को थोड़ा सा मतलब सोते हैं तो बेडरूम मैसी हो ही जाता है, क्योंकि पिल्लोज़ वगैरह एक्स्ट्रा लगाते हैं, सबको ना अपना अपना पिलो लेकर के सोने की हैबिट है। मुझे आ, मतलब मैं अगर पिलो को प्रॉपर तरह से लूँ ना तो फिर मेरे को ना मतलब नींद नहीं आती। मेरे को चाहिए होता है एक मतलब प्रॉपर एक अलग पिलो में मेरे को नींद आती है, क्योंकि फिर अगर मैं ऐसे लाइन से भी लगा दूँ ना एक दूसरे का एडजस्ट करके लेने में, तो वो नेक को ना प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिल पाती मेरे, फिर मेरे को हेडेक सा रहता है नेक्स्ट डे। तो मैं अपना पिल्लो जो है मतलब मैं सबके लिए अलग अलग पिलो निकालती हूँ। और उसके बाद बेडशीट वगैरह मैंने यहाँ झाड़ दी थी और बेड वगैरह मेरा सेट हो जाता है, उसको मतलब बेड सब जब बेडरूम का बेड सेट हो जाता है ना तो बेडरूम ऑलमोस्ट सिमट ही जाता है। फिर फ्लोर वगैरह भी जल्दी से मैं क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि जो चीज़ें जहाँ फैली हुई होती हैं ना मैक्सिमम टाइम जो होता है ना उन चीज़ों को अरेंज करने में मुझे लग जाता है कि वहाँ की चीज़ उठा करके वहाँ रखो, क्योंकि ड्राइंग रूम की चीज़ बेडरूम में आई होती है, बेडरूम की चीज़ें ड्राइंग रूम में आई होती है, तो वो सेट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है मेरे को। मतलब लगता है कि यार इसी वजह से घर फैला फैला लगता है मेनली। और उसके बाद तो फ्लोर वगैरह फटाफट मैं क्लीन कर ही लेती हूँ। बालकनी को डेली मेरे को क्लीन करना ही होता है, झाड़ू लगाऊँ, झाड़ू अगर पोछा वगैरह लगाना होता है तो पोछा लगा देती हूँ, नहीं तो मैं मोस्टली जो बालकनी है वो हाथ के हाथ ना पानी से वॉश करती रहती हूँ। पानी से वॉश करने से ज़्यादा अच्छे से क्लीन हो जाती है, क्योंकि उसके नीचे थोड़ा सा वो ग्रिल टाइप का रखा हुआ है ना, उसके ऊपर प्लांट्स रखे हुए हैं। अभी विंटर्स में तो वैसे भी प्लांट्स का जो है वो मतलब हेल्थ ख़राब ही होने वाली है, क्योंकि पीछे ना हवा ठीक से आएगी ना धूप आएगी, धूप तो बिल्कुल भी नहीं आती अभी विंटर्स में। उल्टा मतलब पीछे ना विंटर्स के टाइम ना प्लांट्स जो हैं वो सारे ख़राब होने के लिए मतलब ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं, और आगे की साइड इतना स्पेस नहीं है कि मैं सारे प्लांट्स बाहर रख दूँ।
तो देखते हैं अभी क्या होता है, कितने प्लांट सर्वाइव करते हैं और मतलब क्या होता है। तो उनके नीचे से ना अच्छे से मैं पोछा वगैरह लगाती हूँ तो लग नहीं पाता और प्लांट्स वगैरह को पानी दो तो थोड़ा सा नीचे गंदा हो ही जाता है। तो फिर मेरे को बेटर लगता है आधी बाल्टी में पानी उठा करके लाऊं और फट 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 मतलब वाइपर से पानी मार करके पानी डालने से ना सारी मिट्टी वगैरह निकल जाती है। तो फिर मेरे को सबसे बेस्ट लगता है कि पानी से मैं साथ के साथ उसको वॉश कर देती हूँ। कभी कभार होता है कि मैं आ, मतलब मॉप वगैरह अगर यूज़ कर रही हूँ ना, जो स्टैंड वाला मॉप होता है, तो उससे फिर मैं मॉपिंग कर देती हूँ। अदरवाइज़ अगर मैं बैठ बैठ के पोछा वगैरह लगाऊँ ना तो उस दिन फिर मैं प्रेफर करती हूँ कि मोस्टली ऐसा प्रेफर करती हूँ कि मैं बालकनी को ना वॉश कर दूँ। और उसके बाद सारी मेरी यहाँ पे झाड़ू वगैरह भी लग चुकी थी और डस्टिंग वगैरह इसके बाद मैं कर दूँगी। मेन मेरा जो क्लीनिंग वगैरह का काम होगा ना फिर वो निपट जाएगा। डस्टिंग भी फिर मैंने उसके बाद कर दी थी और यहाँ पे आज फिर मैं बैठ करके ही पोछा लगा रही थी क्योंकि मेरे को बैठ करके ही ज़्यादा सेटिस्फाइंग लगता है। मैंने काफ़ी सारे व्लॉग्स में आपको बताया ही होगा कि मेरे पास स्टैंडिंग वाला भी है मॉप जो स्टैंड से लगाते हैं और इस तरह से तो सभी के पास होता ही है, बट मेरे को ना वो ज़्यादा अच्छा लगता नहीं है, मेरे को ऐसे ही अच्छा लगता है। एक तो मेरे को लगता है कि अगर मैंने कुछ खाया पिया भी है तो वो थोड़ा सा मेरी कैलोरीज बर्न हो रही हैं, वो मतलब डिपॉजिट नहीं हो रही हैं बॉडी में। <clears throat> तो मेरे को यही बेटर लगता है कि मैं फटाफट, और मैं पानी भी ना बाल्टी में लेकर के बैठती नहीं हूँ कि मैं मतलब बाल्टी साथ के साथ पानी उसमें वॉश करती रहती हूँ। मैं जितनी बार होती हूँ ना वॉशरूम में जा कर के क्लीन करके आती हूँ पोछे को, हर बार थोड़े थोड़े स्पेस में लगाती हूँ और थोड़े थोड़े स्पेस में काफ़ी सारे क्लीनिंग वगैरह का मैं दिखाती हूँ ना तो उसमें काफ़ी सारे कट्स होते हैं जो कि एक vlog में अगर मैं दिखाने लगूँगी तो ऑब्वियसली मेरे को 10 से 12 मिनट के व्लॉग्स में काफ़ी सारी मल्टीपल चीज़ें दिखानी होती हैं। तो मतलब अगर इतना वन बी एच के भी है तो 10 मिनट तो नहीं लगते क्लीन करने में। तो काफ़ी सारी जगह कट मारे हुए होते हैं, काफ़ी सारे स्पेस में कट मारे हुए होते हैं और स्पीड को बहुत ज़्यादा फाइव एक्स सिक्स एक्स में करा हुआ होता है। <clears throat> तो इसलिए देखने में लगता है कि बहुत जल्दी जल्दी फटाफट हो गया है, लेकिन बार बार उठ करके जाना और आना उसमें मेरी थोड़ी अच्छी खासी एक्सरसाइज हो जाती है, बट फिर मेरे को ना अच्छा फील होता है, इसलिए मैं ऐसे ही करती हूँ। और बस उसके बाद फिर मेरा यहाँ पे क्लीनिंग वगैरह का काम भी हो ही गया था ऑलमोस्ट। मैंने यहाँ पे किचन वगैरह में भी लगा लिया था। किचन का मैं मोस्टली ना इसलिए दिखा नहीं पाती हूँ vlog में आ, क्योंकि फिर वहाँ पे ना ट्राईपॉड रखने का स्पेस नहीं है। अगर मैं बाहर की साइड रखूँ तो वहाँ पे फ्रिज रखा हुआ है तो भी फ्लोर दिख नहीं पाता किचन का नीचे से, तो फिर मेरे को समझ नहीं आता, इसलिए फिर मैं बाहर दूर की साइड ही रख देती हूँ। और मतलब आपको आइडिया हो ही जाता होगा कि मैंने किचन वगैरह भी अच्छे से क्लीन कर दी है। और बस उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी क्लीनिंग वगैरह भी हो हो चुकी थी। सोफ़ा वगैरह सब मैंने सेट कर दिया था। सोफ़ा वगैरह ज़्यादा मैसी रहता है क्योंकि थोड़ी थोड़ी देर बाद कोई ना कोई आकर के बैठता ही रहता है। मनीष घर पे होते हैं तो इधर से उधर बैठते हैं तो वो बहुत ज़्यादा देर तक टिकता नहीं है। तो बस गाइज़ आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा।